Hello guys, welcome to the channel. तो आज हम बात करने जा रहे हैं मेजरिंग वेरिएबल्स पर कि वेरिएबल्स को मेज़र कैसे करते हैं, ठीक है। इसमें अलग अलग टाइप्स हैं, हम उन सारे टाइप्स को एग्जाम्पल्स के थ्रू समझेंगे और ये लेक्चर ट्वेल्व है। अब तक मैंने इलेवन लेक्चर अपलोड कर रखा है रिसर्च एप्टीट्यूड पे और टीचिंग एप्टीट्यूड पे कंप्लीट लेक्चर अपलोड आपको मिल जाएंगे मेरे प्लेलिस्ट पर जाने पर। और टीचिंग एप्टीट्यूड और रिसर्च एप्टीट्यूड दोनों पर MCQs के प्रैक्टिस सेट्स भी हैं, तो आप उनको भी जाकर देख सकते हैं और क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है कि वेरिएबल्स होता क्या है। तो मैंने आपको बता रखा है कि वेरिएबल्स कोई भी चीज़ जो कि अलग अलग वैल्यूज़ डिफरेंट वैरी करता है, अलग अलग वैल्यूज़ को एज्यूम करता है एट अ गिवन टाइम और स्पेस पे, तो हम उसको कहते हैं वेरिएबल, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ नाम से देखो क्या है वेरिएबल, मतलब वो चीज़ जो वैरी करती हो, जो बदलते रहती है समय के साथ गिवन स्पेस में। एग्जाम्पल है इसका हाइट, फोर्स, कुछ भी हो सकता है जो बदलता है। जैसे फोर्स का ही एक एग्जाम्पल ले लो कि मान लो आपने पाँच न्यूटन से किसी बॉल को किक करा, तो इसका जो आउटकम होगा कुछ भी हो सकता है। उसी बॉल को आपने टेन न्यूटन से किक करा, तो ये फोर्स की जो वैल्यूज़ है वो क्या हो रही है, चेंज हो रही है टाइम के साथ साथ। मतलब दो मिनट पहले आपने पाँच न्यूटन से बॉल को किक करा और फिर दो मिनट के बाद आपने दस न्यूटन से किक करा, तो इस सिनेरियो में क्या होता है कि वेरिएबल्स जो है ये वेरिएबल का काम कर रहा है क्योंकि इसकी वैल्यू जो है वो चेंज होती जा रही है, ठीक है। तो इसी तरीके से जो वेरिएबल्स का अपोजिट होता है उसको हम बोलते हैं कांस्टेंट, मतलब वो चीज़ है जो बदलती नहीं है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपकी आंखों का कलर, वो नेचुरली कभी भी बदलती नहीं है जब तक कि आप उस पर कुछ लेंस वगैरह नहीं लगाओ, ठीक है। तो ये होता है कांस्टेंट जो वेरिएबल्स का अपोजिट है। स्टेवेंस ने मेजरिंग स्केल को चार डिवीज़न दिया है। सबसे पहला है nominal scale, ठीक है। इसका दूसरा नाम है नेमिंग स्केल या फिर क्लासिफिकेटरी स्केल, मतलब ये या तो क्लासीफाई करता है या फिर किसी भी चीज़ को ना, नाम देता है, वन टू जो भी नंबरिंग है। तो आप ये समझो कि इसमें जो ये नेमिंग है और ये क्लासिफिकेशन, इसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। हम जो नेमिंग करते हैं वो सिर्फ और सिर्फ अपने कन्वीनियंट के हिसाब से करते हैं ताकि आपको समझने में ईजी हो। जैसे फॉर एग्जांपल कि किसी भी क्रिकेट टीम में जो अलग अलग प्लेयर हैं उनके टी शर्ट पर जो भी नंबरिंग होती है उस नंबरिंग का कोई भी वैल्यू नहीं है, चाहे वो प्लेयर का टी शर्ट वन हो या किसी का सेवन हो। ऐसा थोड़ी है जिसका टी शर्ट वन है वो पहले जाके बैटिंग करेगा, जिसका सेवेंथ है वो सेवेंथ नंबर पे जाकर बैटिंग करेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। ठीक उसी तरीके से जब आपका क्लास रोल नंबर बनता है, अगर अल्फ़ाबेटिकली उस रोल रजिस्टर में आपका नंबर को आपके नेम को स्टोर करा गया है, ठीक है, रजिस्टर करा गया है। तो जो रोल नंबर है, मान लो किसी आपके किसी मित्र का नाम रोल वन पे है और आपका नाम रोल फिफ्थ पे, तो इस, इससे कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है कि वन वाला क्या पढ़ने में ज़्यादा अच्छा है, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब फिफ्थ पे जाने वाला क्या फिफ्थ रैंक का, ऐसा कुछ नहीं है। तो nominal में सिर्फ हम नाम करते हैं जिसका कोई भी वजूद नहीं है नाम के साथ, बस हम उसको नेमिंग कर दिए या फिर उसका क्लासिफिकेशन कर दिए। ठीक उसी तरीके से जेंडर को देख लो, जेंडर में हम क्लासीफाई कर देंगे तीन क्लासिफिकेशन, मेल है, फीमेल है, ट्रांसजेंडर है, इस तरीके से। या फिर रिलीजन में कौन से रिलीजन से आप बिलोंग करते हो उसका भी चार्ट बन जाएगा। सिमिलरली कंट्री, किस कंट्री से हो, इंडियन हो, नॉन इंडियन हो, आपकी नेशनलिटी क्या है, स्टेट ऑफ रेसिडेंस क्या है, यूपी से हो, बिहार से हो, बंगाल से हो, तो ये सारे के सारे चार्ट बन सकते हैं। सिमिलरली एथनिसिटी की भी हम बात करते हैं कि आप किस एथनिसिटी को बिलोंग करते हो। जैसे फॉर एग्जांपल अफगानिस्तान में हज़ारा है, ताजिक है, पश्तो है, इन सब के बीच में हमेशा टसल होते रहता है। तो जब आप एथनिसिटी की बात करते हो तो आपने उनको भी क्लासीफाई कर दिया, ठीक है। अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि जिसका जिसका नाम पहले आया उसका कुछ मतलब है, जिसका नाम आखिरी में आया उसका कुछ मतलब है, ऐसा कुछ भी नहीं है, बस आप नेमिंग कर देते हो। तो ये था nominal scale, जिसका दूसरा नाम क्लासिफिकेटरी स्केल भी है और नेमिंग स्केल भी है। तो ये जितने भी मैंने आपको एग्जाम्पल्स दिए थे यहाँ पे, आप इन एग्जाम्पल्स के थ्रू आप इनको याद रख सकते हो, ठीक है, कंफ्यूज मत होना कभी भी। आगे बढ़ते हैं, इसके दो और प्रॉपर्टीज़ हैं nominal scale की। ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। मान लो आपसे कोई पूछता है कि आपका जेंडर क्या है, ठीक है, अब आप या तो मेल हो गए, फीमेल हो गए, ट्रांसजेंडर हो गए, कोई भी एक हो गए, तो आप कोई भी एक ही ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये हो गया म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। दूसरा है कलेक्टिवली एग्जॉस्टिव। जब आपने एक क्वेश्चन का जवाब दे दिया, एक ऑप्शन पिक कर लिया, तो वो क्वेश्चन वहीं पर एग्जॉस्ट कर जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। दूसरा एग्जांपल समझो कि कोई आपसे पूछता है कि आप किस सेमेस्टर में पढ़ रहे हो, तो मान लो one two three four semester है आपका, तो आपने एक सेमेस्टर चूज़ करा फोर, तो अब आप फोर फोर चूज़ कर लिया, ठीक है। अब ये क्वेश्चन वहीं पे एग्जॉस्ट हो गया, ख़त्म हो गया। अब आप ये ऐसा नहीं बोलते कि मैं फोर्थ सेमेस्टर में भी हूँ, साथ में सेकेंड सेमेस्टर में भी हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। इसमें एक ही चीज़ का सिलेक्शन हो सकता है कि क्या है। समझ रहे हो एग्जाम्पल से जो मैंने दिए। आगे बढ़ते हैं, दूसरा जो टाइप है उसका नाम है ordinal या रैंकिंग स्केल, ठीक है। तो आप इस नाम से समझो कि हम इसमें रैंक करते हैं चीज़ों को, एक ऑर्डर में डालते हैं, ठीक है। इस ordinal scale में nominal scale की सारी प्रॉपर्टीज़ है। तो nominal scale की प्रॉपर्टीज़ क्या थी कि आप किसी भी चीज़ को क्लासीफाई करते हो या नंबरिंग करते हो, यही तो प्रॉपर्टीज़ थी। अब उस नंबरिंग को आप एक ऑर्डर में डालते हो, किस तरीके का ऑर्डर हो सकता है, ख़राब से अच्छा, अच्छे से ख़राब, फर्स्ट से लास्ट या वाइस वर्सा, लास्ट से फर्स्ट, इस तरीके की ऑर्डरिंग आप करते हो इसमें, ठीक है। तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है कि ordinal scale जो वो आपको रैंकिंग में मदद करता है। फॉर एग्जांपल समझ लो कि एक क्लास में एक लिस्ट बना उन बच्चों का जिन्होंने मार्क्स लाए हैं, तो ऑर्डर क्या आता है, हाईएस्ट टू लोएस्ट। तो जो सबसे ज़्यादा नंबर लाएगा वो रैंक वन पे आ जाएगा, जो उसके बाद लाएगा टू पे, थ्री। तो ये जो ऑर्डरिंग है ना, आप इसको ऑर्डर किए हाईएस्ट टू लोएस्ट, और यहाँ पर इस नंबर का एक सिग्निफिकेंस है जो कि nominal scale में मिसिंग था। यही डिफरेंस है nominal scale और रैंकिंग स्केल के बीच में। देखो आप सारा काम यहाँ पे nominal scale वाला किए, नंबरिंग दिया एक ऑर्डर में, फिर ऑर्डर किया। जब आपने ऑर्डर करा तो वो बन गया ordinal scale या रैंकिंग स्केल। और इसमें जो आप नंबरिंग कर रहे हो ना वन टू थ्री, इस नंबरिंग का अपना एक सिग्निफिकेंस है कि जो वन पे है उसने सबसे ज़्यादा मार्क्स लाए, जो टू पे है उसने उससे कम, जो थ्री पे है उसने टू से कम। तो एक ऑर्डर में चल रहा है। तो आप इसको समझो अच्छे तरीके से, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, इसी में है कि रिलेटिव रैंकिंग की बात करते हैं कि आपने जो रैंक बनाया है ना वो रिलेटिवली किसी से कंपेयर करो। जैसे क्लास में रैंकिंग है तो किसी का रैंक टू क्यों है, क्योंकि उसको हम कंपेयर किए वन से। किसी का रैंक थ्री क्यों है, क्योंकि उसको हम कंपेयर किए टू से और वन से। तो यहाँ पे एक रिलेटिव रैंकिंग बनाने की कोशिश होती है। एक और एग्जाम्पल है जैसे socio economic status, low middle high. आपने एक स्टेटस का एक चार्ट बनाया, ठीक है, इस तरीके से फर्स्ट सेकेंड और थर्ड। आपने जो ऑर्डर दिया वो लो टू हाई का ऑर्डर दिया। अगर ये ऑर्डर को आप फॉलो करते हो, जो लो मिडिल क्लास है वो सबसे ऊपर, उसके बाद मिडिल और उसके बाद हाई, ठीक है। तो आप यहाँ पे फिर से समझो, इसमें आपने नंबरिंग भी की और क्लासिफिकेशन भी की, तो ये nominal को फॉलो कर रहा है। प्लस इसमें वन टू थ्री का एक सिग्निफिकेंस है, ये एक ऑर्डर को बता रहा है, रैंकिंग को लोएस्ट टू हाईएस्ट। तो ये साथ में क्या बन गया, ordinal या रैंकिंग, इसलिए ये हो जाएगा रैंकिंग स्केल, ठीक है। I hope कि आपको जो मैंने एग्जाम्पल्स दिए उससे आपको समझ आ रहे होंगे। अब आगे बढ़ते हैं थर्ड स्केल पर, जिसका नाम है interval scale, ठीक है। जैसे नाम से समझ आ पा रहा होगा आपको कि हम यहाँ पे interval की बात कर रहे हैं कि कुछ अंतराल है, कुछ दो चीज़ों के बीच में कुछ गैप है, हम उसकी बात कर रहे हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि ये interval scale डिपेंडेंट है आर्बिट्रेरी ज़ीरो। मतलब अगर इसमें हम ज़ीरो बोलते हैं ना interval scale के अंदर, तो इस ज़ीरो का मीनिंग है। ज़ीरो मतलब एब्सोल्यूट ज़ीरो बिल्कुल भी नहीं होता है। जैसे कि इसका एक सबसे बेस्ट एग्जांपल आप ले लो कि अगर आपके पास एक थर्मोमीटर है, ठीक है, और आप उसमें डिग्री सेल्सियस से मेज़र करते हो, तो अगर मैंने बोला कि टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री सी है, इसका मतलब क्या, वहाँ पे ठंड है। तो इस ज़ीरो का जो है एक सिग्निफिकेंस है, ज़ीरो मतलब ज़ीरो बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसमें क्या है, interval scale में होता क्या है कि ये जो है वो ordinal scale के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स को फॉलो करता है, मतलब क्लासिफिकेशन, नंबरिंग, रैंकिंग, इन तीनों को फॉलो करता है। लेकिन इसमें एक और एडिशनल चीज़ है जो कि इसको interval scale बनाता है, और वो एडिशनल चीज़ ये है कि इसमें यूनिट ऑफ मेजरमेंट है, जैसे कि डिग्री सी, ये क्या है, एक यूनिट ऑफ मेजरमेंट है जिसको हम ऐड कर देते हैं।
इसमें जो है इक्वल डिस्टेंस होता है between the points of a scale. जब आप घर में थर्मोमीटर को निकालोगे तो उसमें जो रैंकिंग करी हुई है ज़ीरो से लेके पूरा हंड्रेड तक, तो इन दोनों के बीच में जो इक्वल डिस्टेंस है, ठीक है, इनका एक स्टार्टिंग पॉइंट है और एक इनका एंडिंग टर्मिनेटिंग पॉइंट है। तो ये चीज़ आप बस घर में जाके थर्मोमीटर को उठाना और इस interval scale को वहाँ पर समझने की कोशिश करना, आपको बिल्कुल समझ आ जाएगी, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल यहाँ पे जैसे मैंने दिया कि आपके पास एक स्केल है सेंटीमीटर में मान लो, और इस पर नंबरिंग है वन टू थ्री फोर। देखो सी एम आ गया मतलब यूनिट ऑफ मेजरमेंट भी आ गया, ठीक है। वन टू थ्री फोर फाइव कर दी मतलब ये नॉमिनल भी है, लेकिन इस वन टू थ्री फाइव का एक सिग्निफिकेंस है, वन मतलब वन ही है, तो ये हो गया आपका ordinal, ठीक है। और जब आपने इसमें यूनिट ऑफ मेजरमेंट ऐड कर दी तो ये बन गया interval. समझ पा रहे हो कि किस तरीके से ये एक interval scale आ रहा है। एक और चीज़ है, interval scale में आप हमेशा न्यूमेरिकल वैल्यूज़ को लेते हो, याद रखना न्यूमेरिकल वैल्यूज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि किसी भी चीज़ का यूनिट ऑफ मेजरमेंट है ना, उसको आप न्यूमेरिकल वैल्यूज़ में देते हो। अब आगे बढ़ते हैं। ये एग्जाम्पल जो मैंने आपको दिया था सेल के सेल्सियस स्केल का, कि यहाँ पे ज़ीरो जो है वो आर्बिट्रेरी है, इसकी एक वैल्यू है, लेकिन अगर मैं सेंटीमीटर को ज़ीरो बोलती हूँ तो इसका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है, और ये आ जाता है आपके रैंकिंग स्केल में, जो कि मैं आपको आगे, सॉरी ratio scale में, जो कि मैं अभी आपको आगे बताऊंगी। तो बस इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं interval scale के। सबसे पहला है फाइव पॉइंट लाइकर्ट स्केल। इसमें एक पांच पॉइंट आप बनाते हो, एक कम्प्लीटली अग्री, समवॉट एग्री, एक न्यूट्रल पॉइंट, फिर समवॉट डिसएग्री, कम्प्लीटली डिसएग्री। इसको एक एग्जाम्पल से समझो कि कोई रिसर्चर के पास एक स्टेटमेंट है कि pollution is a major problem for healthy life, ठीक है, ये आपका एक पॉइंट है। अब इस पर आपने एक स्केल दे दिया वन टू थ्री फोर फाइव, और आपने इसको यहाँ पुट कर दिया कि वन पे जो होगा वो कम्प्लीटली अग्री, टू पे समवॉट अग्री, जो थर्ड है उस पर न्यूट्रल, और जो फोर्थ है उस पर समवॉट डिसएग्री, और फिफ्थ पे कम्प्लीटली अग्री। आप इसमें से कुछ भी चूज़ करोगे, आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। मान लो मैं इसको स्ट्रांगली अग्री करती हूँ कम्प्लीटली कि हाँ पॉल्यूशन जो है वो एक मेजर प्रॉब्लम है। तो आप यहाँ पे देखो, ये जो लाइकर्ट स्केल था इसमें मैंने फर्स्ट वाला सिलेक्ट करा, ठीक है। तो ये एक रैंकिंग है, इन दोनों के बीच में इक्वल डिस्टेंस है, ठीक है। और मेरा ऑप्शन ये है, हो सकता है आपका ऑप्शन सेकंड हो या किसी और का ऑप्शन थर्ड हो, तो वो उनके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये था फाइव पॉइंट लाइकर्ट स्केल है, इंपॉर्टेंट स्केल है।
दूसरा स्केल जो आता है interval scale के अंतर्गत वो है नेट प्रमोटर स्केल। क्या आप किसी भी चीज़ को वन टू टेन पर रेटिंग देते हो, ठीक है, या वन से लेकर टेन तक है, वन से लेकर टेन तक। अब इसमें आप देखो क्या करते हो, स्टार्ट कैसे करते हो, एक साइड लिखते हो नॉट एट ऑल लाइकली कि आपको फिक्शन पढ़ना अच्छा लगता है या नहीं, और, और आगे बढ़ते बढ़ते एक्सट्रीम पॉइंट आता है कि एक्सट्रीमली लाइकली। तो आप इसमें से कुछ भी दे सकते हो कि बिल्कुल भी पसंद नहीं है, थोड़ा पसंद है, थोड़े से ज़्यादा। तो इस तरीके से आप स्केल पर पॉइंटिंग, स्केल पे रेटिंग देते हो। थर्ड वन है बायपोलर मैट्रिक्स टेबल, ठीक है। बाय, बाय मतलब होता है टू और पोलर मतलब टू पोल, तो इसमें टू पोल हो गया डल और ब्राइट, ठीक है। मैं एक रिसर्चर हूँ, मैंने ये दो स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट लगाए। अब इसके बीच में मैंने आपको दे दिया है कि ऑप्शन ऑफ सिलेक्शन कि आप समवॉट चूज़ करना चाहते हो, very much, neither, somewhat, very much. तो जैसे कोई आपसे पूछता है कि do you like dull weather, ये आपका स्टेटमेंट है जो रिसर्चर आपसे सवाल कर रहा है, वो डेटा कलेक्ट कर रहा है। तो अगर किसी बंदे को बहुत पसंद है तो ये डालेगा, किसी को थोड़ा बहुत तो ये, जो देखिए डल के अंदर आएगा, ठीक है। अभी रिसर्चर ने एक सवाल पूछा कि which weather do you like, dull और ब्राइट। मान लो उसने ब्राइट को पिक करा, तो अब उसने रिसर्चर बोलेगा कि आपने जो ब्राइट पिक करा है आप उसमें से बताओ उसमें क्या, समवॉट या वेरी मच, तो जो भी ऑप्शन होगा आप चूज़ करोगे। तो ये होता है बायपोलर मैट्रिक्स टेबल। बाय मतलब टू, टू पोल्स है, आप दोनों पोल पे एक ऑपोजिट कैरेक्टर डालते हो, एक तरफ डल एक तरफ ब्राइट, और फिर आप उसके बीच में एक रेटिंग स्केल डाल दो जहाँ से आपके जो पार्टिसिपेंट है, जो आपके रिसर्च में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वो इसको चूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये होता है बायपोलर मैट्रिक्स टेबल। तो ये तीनों के तीनों टेबल आई होप कि आपको समझ आए होंगे एग्जाम्पल्स के थ्रू, जो कि interval scale का हिस्सा है। अब आगे बढ़ते हैं, लास्ट वन है ratio scale, ठीक है। इस ratio scale में सारी प्रॉपर्टीज़ है, नॉमिनल की, ordinal की और interval scale की। तो इसको सबसे अलग क्या बनाता है, जब सारी प्रॉपर्टीज़ है तो हम इसको ratio scale क्यों बोलते हैं? हम इसको ratio scale इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें जो ज़ीरो पॉइंट है वो मीनिंगफुल होता है, वो एब्सोल्यूट ज़ीरो। अगर मैंने ज़ीरो बोला है इसका मतलब ज़ीरो का एक वैल्यू है वहाँ पर। जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था सेंटीमीटर वाले ऊपर कि अगर मैंने बोला ज़ीरो सेंटीमीटर मतलब ज़ीरो है, लेकिन अगर मैंने बोला ज़ीरो डिग्री सेल्सियस तो मतलब ठंड है, यहाँ पे ज़ीरो की वैल्यू है, जो कि ratio scale के अंदर नहीं आएगा, आएगा ये interval scale में, ठीक है। तो देखो इनका एक खुद का फिक्स स्टार्टिंग पॉइंट है, इसमें इक्विडिस्टेंट पॉइंट है, दो जो कोई भी दो ऐसे करके अपने स्केल बनाया, इन दोनों के बीच में जो लेंथ होगा वो इक्वल लेंथ होगा और इसके मीनिंगफुल ज़ीरो पॉइंट्स हैं। सबसे अच्छा एग्जांपल मैं आपको देती हूँ कि आपके घर में एक स्केल है, रूलर है, सेंटीमीटर में आपने उस, उस पर यूनिट है उसका, और उसमें मार्किंग है, ज़ीरो से स्टार्ट होता है वन टू थ्री फिफ्टीन ट्वेंटी, मान लो थर्टी तक जाता है।
ठीक है, तो इसका एक फिक्स स्टार्टिंग पॉइंट है, ये आ गया। ठीक, इसमें सारे प्रॉपर्टीज है nominal, ordinal और interval. तो मैंने बताया था कि interval scale में आपके पास यूनिट ऑफ मेजरमेंट है, ये भी आ गए। फिर इसका फिक्स स्टार्टिंग पॉइंट, और इसमें जो ज़ीरो का वैल्यू है, अगर मैंने बोला ज़ीरो सेंटीमीटर तो एक्चुअल में ज़ीरो सेंटीमीटर ही है। ठीक है, तो यहाँ पे ज़ीरो है, उसका एब्सोल्यूट मीनिंग है, और ये होता है ratio scale. एग्जाम्पल्स ले लो ratio scale की, जैसे इनकम, आपकी इनकम ज़ीरो से लेकर सौ भी हो सकती है, हज़ार भी हो सकती है, कितनी भी हो सकती है, लेकिन स्टार्टिंग पॉइंट होगा एक फिक्स और उस ज़ीरो का वहाँ पे एक वैल्यू होगा, एब्सोल्यूट वैल्यू। सेम एज, अगर मैंने बोला ज़ीरो एज मतलब वो बच्चा का जन्म हुआ ही नहीं है। Similarly weight, height, marks obtained, कितने घंटे आप social media पे समय बिताते हो, तो इन सब में ज़ीरो का मायने है। जहाँ पर ज़ीरो का मीनिंग हो जाता है वो बन जाता है ratio scale, क्योंकि ratio scale एक बहुत ही हाईली एडवांस्ड स्केल है। जैसे कि आप देखो, मैंने यहाँ चार्ट बनाया, सबसे हाईएस्ट लेवल पे होता है ratio scale और सबसे लोएस्ट पे है nominal scale, जहाँ पर नंबरिंग का कोई वैल्यू है ही नहीं, बस नंबरिंग कर दी। जैसे कि एग्जांपल था कि किसी भी टीम में किसी भी प्लेयर के टी शर्ट पे क्या नंबर है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इसमें आप दो चीज़ें याद रखना इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला है कि जो nominal scale और ordinal scale है, ये क्वालिटी की बात करती है, ये क्वालिटेटिव अप्रोच में आएंगे, और interval और ratio scale इसमें क्वांटिटी आएगा। क्यों? क्योंकि interval scale से स्टार्ट हो जाता है यूनिट ऑफ मेजरमेंट, ठीक है, जो कि ratio scale में भी कैरी फॉरवर्ड होता है, इसलिए ये क्वांटिटेटिव में आएगा। I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आए होंगे और आपके कॉन्सेप्ट अच्छे से बिल्ड होंगे और आपके एक भी क्वेश्चंस एग्जाम में मिस नहीं होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।